चार दिन से लगातार हो रही बारिश से संगीता परेशान हो चुकी थी। बच्चे भूख से बिलबिला रहे थे और पति तेज बुखार में तप रहा था। टूटी फूटी झोपड़ी में पानी भर चुका था और वो लोग किसी तरह अपने सामान को छत पर लगी हुई बरसाती से बचा रहे थे। लाचार आंखों से संगीता बार बार आसमान की तरफ देख रही थी और भगवान से प्रार्थना कर रही थी कि बारिश रुक जाए, कि तभी उसकी छोटी बेटी उसके पास आती है। माँ, बहुत तेज भूख लगी है।
मुझे भी बहुत तेज भूख लगी है माँ, जल्दी से कुछ खाने को दे दो।
तभी संगीता का पति खांसने लगता है।
संगीता, मुझे भी कुछ खाने को दे दो, लग रहा है जैसे पेट में आग लग रही है।
संगीता सबकी तरफ लाचार नजरों से देख रही थी। वो रसोई में रखे हुए प्रत्येक डब्बे को खोलकर देखती है, लेकिन किसी में भी सामान नहीं था। बस एक डिब्बे में दो मुट्ठी दाल रखी थी। वो तुरंत पतीली चूल्हे पर चढ़ा देती है और दाल को पानी के अंदर डालकर वो नमक मिर्च डालकर उसे उबालने लगती है। जब वो पककर तैयार हो जाती है तो वो सबको पीने के लिए दे देती है। भूख से व्याकुल उसके चारों बच्चे और पति बगैर कुछ कहे चुपचाप वो दाल का पानी पी लेते हैं। लग तो रहा है कि आज बारिश रुक जाएगी। माँ, मैं भी तेरे साथ चलूंगी। मुझे भी लग रहा है कि बारिश रुक जाएगी, फिर हम लोग सामान बेचने के लिए चलेंगे। संगीता सड़क पर रेड लाइट होने पर गाड़ी वालों के पास जाकर टिश्यू पेपर साफ करने का कपड़ा या कुछ घरेलू चीजें बेचा करती थी। उसका पति सामान ढोने का काम करता था। किसी तरह दोनों अपनी गृहस्थी की गाड़ी को खींच रहे थे, लेकिन पिछले पंद्रह दिन से उसका पति बुखार से तप रहा था और सारा भार संगीता के कंधों पर आ गया था। एक बार फिर संगीता दरवाजा खोलकर बाहर देखती है तो हल्की फुल्की बूंदाबांदी हो रही थी। वो तुरंत सारा सामान एक बरसाती के अंदर लपेटकर अपनी बड़ी बेटी के साथ सड़क पर पहुंच जाती है। लेकिन अभी गाड़ियों की आवाजाही इतनी ज्यादा नहीं थी। लेकिन तभी एक काले रंग की गाड़ी वहां पर आकर रुकती है। संगीता भागकर वहां जाती है और गाड़ी का दरवाजा पीटने लगती है। अंदर से एक अमीर आदमी उस गाड़ी का शीशा नीचे करता है।
दिमाग ठीक है तेरा? गाड़ी तोड़ेगी क्या?
नहीं नहीं साहब, ये सामान है मेरे पास, कुछ चाहिए तो बताइए, बहुत कम दामों में दे दूंगी। घर में बच्चे भूखे हैं, कुछ पैसे चाहिए थे। आप इनमें से कोई भी सामान खरीद लो।
हटो गाड़ी के पास से, और खबरदार जो गाड़ी को हाथ लगाया।
संगीता सहम कर पीछे हो जाती है। तभी उसकी बड़ी बेटी भी वहां आ जाती है और उस आदमी से कुछ खरीदने के लिए कहती है।
ड्राइवर, जल्दी चलो।
ये कहकर वो गाड़ी लेकर निकल जाता है। वो कई गाड़ियों के पास जाती है, लेकिन कोई भी उनसे सामान नहीं खरीदता। माँ, अब हम क्या करेंगे? कोई भी तो सामान नहीं खरीद रहा है। उम्मीद नहीं छोड़ते हैं बेटी, भगवान किसी ना किसी को जरूर भेजेंगे हमारी मदद के लिए। बार बार जैसे ही गाड़ियां रुकती, दोनों माँ बेटी भाग कर जाती और सबसे सामान खरीदने के लिए कहती, लेकिन कोई भी सामान खरीदना तो दूर की बात है, देख भी नहीं रहा था। दोनों माँ बेटी फुटपाथ पर बैठ जाती हैं। तभी उन्हें एक टमाटर वाला आता हुआ दिखाई देता है। अंकल, कुछ खरीद लो, टिश्यू पेपर है, पेन, सफाई का कपड़ा है।
बिटिया, मुझे तो इस सामान की ज़रूरत ही नहीं है। चार दिन से बारिश हो रही थी, अभी काम धंधे के लिए निकला हूँ।
अंकल कुछ तो ले लो, घर में खाने के लिए कुछ भी नहीं है। संगीता की बेटी के मुंह से ये सुनकर टमाटर वाला बड़ा दुखी हो जाता है। फिर वो अपनी रेहड़ी पर से चार टमाटर उठाकर उसे दे देता है।
ये टमाटर रखो, सचमुच में मुझे सामान की ज़रूरत नहीं है। यहाँ से आता जाता रहता हूँ, जब तुम्हारे पास पैसे हों तो इन टमाटर के दाम चुका देना।
ये कहकर वो टमाटर वाला रुकता नहीं और जल्दी से सड़क पार कर चला जाता है। संगीता की बेटी वो चार टमाटर अपनी माँ को देकर कहती है, माँ, उन अंकल ने ये चार टमाटर दिए हैं, कह रहे थे फिर कभी पैसे दे देना। गलत बात है बेटा, इस तरह किसी से चीज नहीं लेते, ये तो भीख हो गई। नहीं माँ, उन अंकल ने मुझे कहा है कि वो इधर से ही आते जाते रहते हैं, जब हमारे पास पैसे होंगे तो हम दे देंगे। और तभी फिर से बारिश शुरू हो जाती है। तेज बारिश में सामान खराब ना हो जाए इसलिए वो माँ बेटी फिर से सारे सामान को बरसाती में लपेटकर घर के लिए निकल पड़ती हैं।
बारिश फिर शुरू हो गई।
वैसे तो जब जरूरत होती है तो बारिश होती नहीं है और अभी रुकने का नाम नहीं ले रही है, सामान भी नहीं बिका। संगीता के बच्चे सारे सामान को वापस एक जगह पर लगाकर उसे बरसाती से ढक देते हैं। घर में खाने के लिए अब कुछ भी नहीं था।
माँ, इन टमाटर का क्या करना है?
ला भैया, ये टमाटर मुझे दे, माँ मैं टमाटर को उबाल लेती हूँ, हम आज टमाटर का सूप पी लेंगे। सुबह दाल का पानी और अब टमाटर का सूप। हे भगवान, ना जाने कब मेरे बच्चों के पेट में अन्न का दाना पड़ेगा। तुझे इन्हें देखकर इन पर रहम नहीं आता।
आता है, रहम भी आता है। भगवान को हर किसी पर रहम आता है। जो सच्चे दिल से भगवान को याद करता है, वो उसकी मदद के लिए कोई ना कोई ज़रिया बना ही देता है।
यूं अचानक से टमाटर को बोलता हुआ देखकर उसकी बेटी के हाथ से टमाटर जमीन पर गिर जाते हैं। वो सब लोग डर जाते हैं।
डरो मत, हम जादुई टमाटर हैं। तुम्हारा दुख देखा नहीं गया, इसलिए भगवान ने हमें तुम्हारी सहायता के लिए भेजा है।
सभी लोग अभी भी हैरानी से उन्हें देख रहे थे। तब हिम्मत करके संगीता उन सारे टमाटर को उठाकर एक बर्तन में रख देती है। तुम्हारे कहने का मतलब है कि वो टमाटर वाला भगवान था?
नहीं, वो भगवान का भेजा हुआ दूत था। समय खराब नहीं करते हुए मैं तुम लोगों के लिए खाने का इंतज़ाम करता हूँ। तुम लोगों की शक्ल देखकर कोई भी बता सकता है कि तुमने कई दिनों से खाना नहीं खाया है।
तभी वहां फर्श पर सारा पानी गायब हो जाता है और एक कपड़े के ऊपर कई बर्तन खाने से भरे हुए आ जाते हैं। इतना सारा खाना देखकर सारे बच्चे खुशी से ताली बजाने लगते हैं। माँ देखो कितना सारा खाना है, आओ ना माँ पहले खाना खाते हैं, बहुत तेज भूख लगी है। बाबा मैं आपको खाना निकाल कर देती हूँ। छोटी बेटी भागकर रसोई से थाली उठा लाती है और खाना निकालकर अपने बाबा को खाने के लिए देती है। सभी खाने पर टूट पड़ते हैं।
कई दिनों के भूखे बच्चे फटाफट पेट भरने में लग जाते हैं और जब सब खाना खा लेते हैं, वो बर्तन वहाँ से गायब हो जाते हैं। मैं वो शब्द कहाँ से लेकर आऊँ जिससे तुम्हारा धन्यवाद करूँ? चार दिन से भूखे बच्चों को तुमने खाना खिलाया है। अभी मत जाना, मैं तुमसे प्रार्थना करती हूँ, अभी कहीं मत जाना, अभी हमें बहुत ज़रूरत है।
चुप हो जाओ संगीता, हम जानते हैं तुम्हें अभी बहुत सारी चीज़ों की ज़रूरत है। जब तक हम तुम्हारी सारी ज़रूरत पूरी नहीं कर देते, हम कहीं नहीं जाएँगे।
मैं मेहनत करने से नहीं घबराती, लेकिन मेहनत का फल नहीं मिलता है। पूरा दिन सुबह से लेकर रात तक सड़क पर यह सामान बेचने की कोशिश करती हूँ। कुछ खरीद लेते हैं, कुछ नहीं खरीदते। बस मैं आप लोगों से हाथ जोड़कर प्रार्थना करती हूँ, मेरे घर में खाने पीने की कोई कमी ना रहे। बस इतना राशन हमें दे दो। सबका पेट भरा हो तो मैं कुछ और काम सोचूं, लेकिन इन बच्चों के उदास चेहरे देखकर मुझे कोई काम नहीं सूझता। माँ, जादुई टमाटर से बोलो ना, बाबा को भी ठीक कर दे। वो ठीक हो जाएँगे तो वो भी काम पर जाएँगे, फिर सब ठीक हो जाएगा।
तुम लोगों की हालत तो सचमुच में बहुत ही खराब है। अब तुम्हें फ़िक्र करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। संगीता, तुम चाहो या ना चाहो, तुम सोचो या ना सोचो, लेकिन वो सब चीज़ मैं तुम्हें दूँगा जिसकी ज़रूरत तुम्हें इस वक्त है।
तभी जादुई टमाटर में से रंग बिरंगी रोशनी निकलनी शुरू हो जाती है। रसोई में बड़े बड़े बर्तन, दाल, अनाज, आटा, चावल, चीनी, इन सबसे भर जाते हैं। तरह तरह के मसाले भी आ जाते हैं। संगीता का पति एकदम ठीक हो जाता है। उनका घर एक पक्के घर में बदल जाता है, जिसमें उनकी ज़रूरत की सभी चीज़ आ जाती है। सभी के तन पर सुंदर कपड़े आ जाते हैं।
देखो जरा ध्यान से, तुम्हारी ज़रूरत की सब चीज़ पूरी हो गई है ना? किसी चीज़ की कमी तो नहीं रही? अगर कुछ है तो अभी बता दो।
पता नहीं मैंने कौन से अच्छे कर्म किए हैं जिसके फलस्वरूप तुम मुझे मिले हो। मैं तुम लोगों से एक बारी और हाथ जोड़कर विनती कर रही हूँ। ये सारा सामान क्षणिक है। मैं सुबह से लेकर शाम तक सड़कों पर मारी मारी फिरती हूँ। ये भी मेहनत मजदूरी करते हैं। हम चाहते हैं कि हमें कोई काम दे दो ताकि हम एक जगह बैठकर कोई काम कर सके, ताकि आने वाले भविष्य में हम अपने बच्चों को अच्छी ज़िंदगी दे सके।
तुम्हारी सोच तो बहुत ही अच्छी है। मनुष्य को कितना भी मिल जाए, लेकिन वो सब कुछ एक समय आने पर खत्म हो जाता है। तुमने जो मांगा है वो हमेशा तुम्हारे साथ रहेगा। ये पैसे लो और इनसे जो भी काम तुम शुरू करोगे, वो काम तुम्हारा कभी बंद नहीं होगा और हमेशा चलता रहेगा। किंतु समय समय पर अपने जैसे लोगों की मदद करते रहना।
तभी वहाँ पर काफ़ी सारे पैसे आ जाते हैं। संगीता वो सारे पैसे उठाकर एक संदूक में रख देती है और जादुई टमाटर वहाँ से गायब हो जाते हैं। कुछ दिनों बाद पति पत्नी मिलकर एक दुकान खोल लेते हैं जिस पर सब्ज़ी, दूध, ब्रेड, फल इत्यादि बेचने लगते हैं। और जैसा कि जादुई टमाटर ने कहा था, उनका काम चल पड़ता है। अब उनके पास अपनी आमदनी का एक बहुत ही अच्छा ज़रिया था। बच्चे स्कूल जाने लगे थे। घर में कभी भी राशन की कमी नहीं रहती थी और संगीता के पास जब भी कोई जरूरतमंद इंसान आता, वो उसकी मदद ज़रूर करती। सब कुछ भगवान की माया है। कुछ समय पहले हमारे पास खाने के लिए भी कुछ नहीं था और आज भगवान की कृपा से हम लोगों का घर, परिवार बड़े अच्छे से चल रहा है।
ये सब कुछ तुम्हारी सहन शक्ति का ही नतीजा है। तुमने जिस तरीके से हम सबके बारे में सोचा और मेहनत करी, ये सब उसी का फल है।
पता नहीं, बस इतना जानती हूँ कि मैं कभी भी किसी मजबूर को मजबूरी में नहीं छोड़ूँगी। मैं हमेशा हर किसी की मदद करूँगी, क्योंकि मैं जानती हूँ कि जब हमारे पास कुछ नहीं होता तो हम भी कुछ नहीं होते। इस तरह दोनों पति पत्नी मेहनत से अब अपने बच्चों का पालन पोषण कर रहे थे और जादुई टमाटर की मदद से उन्हें किसी चीज़ की कोई कमी नहीं थी। लोगों की मदद के लिए वो लोग हमेशा आगे रहते हैं और इसी तरह वो अपना जीवन खुशी खुशी बिताने लगे।
सोनी एक ग्यारह साल की प्यारी सी बच्ची थी और एक मोहल्ले में रहती थी। उसके घर के बाहर एक छोटा सा आँगन था और उसके माता पिता दोनों ही मजदूरी करते थे। सोनी पास के ही एक सरकारी स्कूल में पढ़ने के लिए जाती और दोपहर को घर आती तो उसके पास कोई काम नहीं होता था। वह इधर उधर बैठकर समय निकालती। फिर एक दिन उसके बाबा ने उससे कहा,
सोनी बेटा, थोड़ा बाहर बच्चों के साथ खेला करो।
बाबा, मैं खेलती हूँ, लेकिन मैं बोर हो जाती हूँ। सभी बच्चे भी घर चले जाते हैं, फिर मैं अकेली हो जाती हूँ।
अच्छा तो ऐसी बात है तो तुम एक काम क्यों नहीं करती? अपने आँगन में इतनी सारी जमीन तो है, तुम उसमें छोटे छोटे पौधे लगाओ, फिर तुम उन पौधों को पानी देना, उनका ख्याल रखना, उनसे बातें करना। देखना इस तरह तुम्हारा दिन भी अच्छा हो जाएगा और आँगन भी हरा भरा हो जाएगा।
सच्ची बाबा? हाँ यह तो मैं भी कर सकती हूँ और मुझे अच्छा भी बहुत लगता है पौधों के साथ। स्कूल का गार्डन है ना, उसमें भी बहुत सारे पौधे हैं। हम लोग वहीं पर ही खेलते रहते हैं, उन्हें छूते हैं और उनसे बातें भी करते हैं। देखा सोनी, बाबा ने कितना अच्छा काम बताया है। इससे तुम बोर भी नहीं होंगी और हमारा आँगन भी हरा भरा हो जाएगा। चलो अब जल्दी दोनों इधर आ जाओ और खाना खाओ। सोनी अपने माता पिता के साथ बैठकर खाना खाती है और जब सोने जाती है तो सपने में उसे अपना आँगन हरा भरा नज़र आ रहा था। उसमें बहुत सारे भंवरे और तितलियाँ नज़र आ रहे थे। यहाँ तक कि वह देख रही थी कि फूलों पर मधुमक्खियाँ आ रही हैं और उससे रस लेकर जा रही हैं। सुबह जब सोनी उठी तो वह बहुत खुश थी। उसने अपने बाबा से दस रुपए लिए कि वह आज एक नया पौधा लगाएगी।
सोनी, जो पौधा तुम्हें अच्छा लगे तुम वो खरीद कर लगा देना।
सोनी स्कूल चली जाती है और उसके माता पिता मजदूरी करने चले जाते हैं। स्कूल से आते समय पौधे की नर्सरी के सामने खड़े होकर पौधों को देख रही थी। नर्सरी वाला बोलता है,
क्या हुआ बिटिया?
कौन सा पौधा देख रही हो?
कोई सुंदर सा पौधा दिखाओ जिसमें बहुत अच्छे फूल आते हो।
यह लो बिटिया, बीस रुपए हुए।
बीस रुपए? रहने दो अंकल, मेरे पास तो दस रुपए है। सोनी के चेहरे पर आई उदासी को देखकर माली को अच्छा नहीं लगा। उसने वह पौधा उसे दस रुपए में ही दे दिया। सोनी खुश होते हुए वहां से घर चली आती है और पौधे को अपने आंगन में लगाकर उसे पानी दे देती है। देखो, मैंने तुम्हें खाद भी दिया और पानी भी दिया है। अब तुम अपना ख्याल भी रखना, मैं भी तुम्हारा ख्याल रखूंगी और हम लोग रोजाना बहुत सारी बातें करेंगे। थोड़ी ही देर में पौधा खिला खिला दिखाई देने लगा। सोनी खुश हो गई और उसे लगा कि पौधा उससे बातें कर रहा है। जब उसके माता पिता घर आए और सोनी के द्वारा लगाए गए पौधे को देखा तो दोनों बहुत खुश हुए। अब सोनी के बाबा उसे हफ्ते में दस रुपए देते और सोनी भागकर नर्सरी पर पहुंच जाती और वहां से एक पौधा लाती और अपने आंगन में लगा देती। देखते ही देखते उसके आंगन में बहुत सारे पौधे हो गए। अब उन पौधों के बीच में ही बैठे हुए उनसे बातें करती, उनकी रखवाली करती और उनकी देखभाल करती। इसी तरह उसका टाइम बीतने लगा। एक दिन उसकी माँ घर आती है। हे भगवान, यह महंगाई तो जान लेकर रहेगी। अब देखो टमाटर चालीस रुपए किलो, गरीब सब्जी तो खा नहीं सकता, चटनी के भी आसार गए। माँ, टमाटर का पौधा बहुत बड़ा होता है। अरे नहीं नहीं सोनी, जो तुमने बोला है ना बहुत बड़ा, इतना बड़ा नहीं होता है। टमाटर का पौधा होता है और कुछ थोड़ी सी बेल ऊपर को चली जाती है। तो क्या माँ, मैं अपने आंगन में टमाटर का पौधा लगा सकती हूँ? अरे मेरी बिटिया, कितने पौधे और लगाएगी, अब तो आंगन काफी हरा भरा हो गया है। अब जा जल्दी से थाली उठा ला, थोड़ी बहुत सब्जी बना लेती हूँ। सोनी की माँ सब्जी काटने लगती है और सोनी सोचती है कि कल वह बाबा से दस रुपए लेकर टमाटर का पौधा लेकर आएगी। सुबह सुबह सोनी अपने बाबा से दस रुपए लेती है और स्कूल से आते वक्त नर्सरी वाले माली के पास जाती है।
आज कौन सा पौधा चाहिए मेरी बिटिया को?
माली अंकल, माली अंकल, मुझे आज एक टमाटर का पौधा दे दो। माँ कह रही थी कि टमाटर बहुत महंगे हो रखे हैं।
यह बात तो तुम्हारी माँ बिल्कुल सच कह रही है बेटा, टमाटर बहुत महंगे हो रखे हैं।
चल देखता हूँ कोई टमाटर का पौधा होता है तो मैं तेरे को देता हूँ। आखिर काफी देखभाल करने के बाद में एक कोने में छोटा सा टमाटर का पौधा माली को मिल जाता है। वह सोनी को दे देता है। वह उस पौधे को लेकर घर आती है और एक जगह पर उसे लगाकर बोलती है, टमाटर के पौधे तुम जल्दी से बड़े हो जाओ और ढेर सारे टमाटर दो, मैं तुम्हारा बहुत ख्याल रखूंगी। पता है बाबा, मैंने टमाटर के पौधे को बोल दिया है, वह जल्दी बड़ा हो जाएगा, फिर उस पर ढेर सारे टमाटर आएंगे।
<laughs> अच्छा, तो टमाटर के पौधे ने तुम्हारी बात मान ली। सुन रही हो सोनी की माँ, कल से हमारे घर में ढेर सारे टमाटर लगा करेंगे, क्योंकि हमारी सोनी बिटिया ने टमाटर के पौधे से कहा है कि वो ढेर सारे टमाटर दे।
टमाटर बहुत महँगे हो गए हैं, मैंने उसको बताया इसलिए इसने ऐसा बोला। और मेरी बेटी के हाथों में तो जादू है जादू। देख रहे हो आँगन कितना हरा भरा हो गया है, एक एक पौधे पर कितने सुंदर फूल आए हुए हैं। अगले दिन सुबह सोनी स्कूल के लिए जब जाने लगती है तो उसकी नजर टमाटर के पौधे पर पड़ती है। उस पर छोटे छोटे टमाटर लगे हुए थे। वह खुश हो जाती है और उल्टे पैर घर के अंदर आकर अपने माँ बाबा का हाथ पकड़कर बाहर जाती है। देखो माँ देखो, मैंने कहा था ना कल टमाटर के पौधे से कि बहुत सारे टमाटर देगा। देखो इसमें कितने छोटे छोटे टमाटर आए हैं। सोनी के माँ बाप दोनों एक दूसरे को हैरानी से देख रहे थे, क्योंकि उन्हें पता था कि एक छोटा सा पौधा अचानक से इतना बड़ा टमाटर कैसे दे सकता है। सुनो जी, यह पौधा सही तो है ना? कहीं ऐसा भी होता है कल लगाया है और आज टमाटर भी आ गए। कहीं किसी ने कोई जादू टोना करके तो पौधा नहीं दे दिया? ये जादू टोना क्या होता है माँ? कुछ नहीं बिटिया, कुछ नहीं। यह पौधा तुम कहाँ से लेकर आई हो? जहाँ से सब पौधे लेकर आई हूँ, माली अंकल से। वह सब छोड़ो ना माँ, देखो कितने लाल लाल पके हुए टमाटर हैं।
अरे बाप रे, हम लोग एक दिन में क्या बड़े हो गए। तुम लोग हमारे बारे में इतना कैसे सोच सकते हो? हम कोई जादू टोने से नहीं बने हैं, हम लोग तो टमाटर हैं। सोनी के कहने पर ही यहाँ पर आए हैं, क्योंकि सोनी बहुत अच्छी लड़की है, वो पौधों की देखभाल करती है। घबराओ नहीं, बिल्कुल भी घबराओ नहीं। हम लोग जैसे टमाटर होते हैं हम वैसे ही टमाटर हैं। बस जैसे ही तुम हमें तोड़ोगे फिर तुम्हें हमारे अंदर से जादुई चीजें दिखाई देंगी। कैसी जादुई चीजें? तुम एक टमाटर तोड़ो और देखो।
सोनी के बाबा डरते हुए एक टमाटर को तोड़ते हैं और फिर उसे चाकू से काट कर देखते हैं तो हैरान हो जाते हैं। टमाटर के बीज की जगह छोटे-छोटे सोने के दाने थे और यह देखकर वह हैरान हो जाते हैं। सोनी और सोनी की माँ भी उन छोटे-छोटे चमकते हुए सोने के दानों को देखकर अचंभित हो जाती हैं। इसका मतलब टमाटर के पौधे सचमुच में जादुई पौधे हैं। मतलब हमारी सोनी ने जादुई टमाटर लगाए हैं। सोनी की माँ और उसके बाबा की आँखों में खुशी के आँसू आ जाते हैं। वह बाहर आते हैं तो टमाटर के पौधे उनसे उनका अनुभव पूछते हैं।
यह तो आप लोगों ने हम पर दया कर दी, लेकिन तुम बोलने वाले पौधे हो, तुम हमसे बात कर रहे हो। तुम्हें इस तरह तोड़कर काटना क्या सही होगा?
हाँ हाँ बिल्कुल सही होगा, क्योंकि हम कटने के बाद में कुछ भी नहीं होते, बस हमारे अंदर के बीज सोने में बदल जाते हैं। तुम्हें जितना चाहिए उतना सोना इकट्ठा करो और अपना काम शुरू कर दो। और हाँ, अगर तुम चाहते हो कि तुम बाजार में टमाटर बेचो तो तुम एक काम करो, हम में से दो कोई भी टमाटर लो और उनके बीजों को अपने आंगन में बिखेर दो। उससे जो टमाटर निकलेंगे वो कभी भी खत्म नहीं होंगे। रोज उन पर ढेर सारे टमाटर आएंगे। फिर तुम अपने टमाटर का व्यापार भी कर सकते हो।
भगवान जब देता है छप्पर फाड़ कर देता है। देखो तो कैसे किस्मत बदल गई।
हम लोग इस पौध से पूरे तीस टमाटर हैं। हर दिन के लिए एक टमाटर, उनमें से दो टमाटर तुम अपने व्यापार के लिए अभी आंगन में भी खेर दो, बाकी बचेंगे जो उसमें से तुम सोने के दाने चुन लेना। जिस दिन आखिरी टमाटर तुम तोड़ोगे उस दिन हम गायब हो जाएंगे। फिर तुम्हारे पास बस व्यापार करने वाले टमाटर रह जाएंगे और वो इतने फलेंगे फूलेंगे कि तुम्हें कभी किसी चीज की कमी नहीं होगी।
और बिल्कुल वैसा ही हुआ। सोनी और सोनी के बाबा ने दो टमाटर तोड़े और उनके बीजों को आंगन में बिखेर दिया। दो ही दिन में उनमें ढेर सारे टमाटर आ गए और जो पौधा जादुई टमाटर का पौधा था उसमें से सोने के छोटे छोटे बीजों को वह रोज इकट्ठा करते और देखते ही देखते उनके पास में काफी सारा सोना हो गया। अब सोनी और सोनी की माँ साथ साथ घर पर रहती और सोनी के बाबा टमाटर को तोड़कर बाजार में व्यापार के लिए लेकर जाते। पता है माँ, अब मुझे बहुत अच्छा लगता है। जब मैं स्कूल से आती थी तो मैं अकेली हो जाती थी। अब तुम पूरा दिन मेरे साथ रहती हो तो मुझे बहुत अच्छा लगता है। बाबा भी जब शाम को अपने काम से आते हैं तो घर कितना भरा भरा लगता है। और यह सब कुछ जादुई टमाटर की वजह से हुआ है, मेरा प्यारा जादुई टमाटर। हाँ बेटा, भगवान भी तुझे ऊपर से देख रहा होगा, तभी उसने तेरे लिए उस जादुई टमाटर को बनाया। अब तो सोनी के घर में खुशियों की बहार थी। सोनी को अपने माता-पिता के साथ ज्यादा से ज्यादा समय रहने को मिलता और उनके घर के हालात भी अब बहुत अच्छे हो गए थे। वो लोग खुशी-खुशी रहने लगे।